Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 Science Vigyan की वर्कशीट नंबर 56 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 56 को। आज की हमारी वर्कशीट भी काफ़ी आसान रहने वाली है। इस वर्कशीट में हम बात करने वाले हैं गुरुत्वाकर्षण की, ग्रेविटेशनल फोर्स को थोड़ा और समझेंगे। और हमने ग्रेविटेशनल फोर्स के यूनिवर्सल लॉ में कैपिटल जी और स्मॉल जी का यूज़ किया था। अब ये कैपिटल जी और स्मॉल जी किसकी जगह यूज़ होते हैं, किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ये हमें समझना है। और हमें ये भी समझना है कि इनका मान यानी कि इनका एसआई जो मात्रक होता है वो क्या होता है, कितना होता है, क्या ये सब जगह एक जैसा होता है, तो ये सब कुछ हम समझेंगे। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 56 यानी कार्यपत्रक संख्या 56 है। हमारा विषय सब्जेक्ट Science Vigyan है और आज की दिनांक है 16 नवंबर 2020। गुरुत्वाकर्षण, ग्रेविटेशनल फोर्स, कैपिटल जी और स्मॉल जी से इसको हम डिनोट करते हैं। ओके, अब ये कैपिटल जी और जो स्मॉल जी है, क्या ये अलग-अलग है? हाँ, निश्चित तौर पर ये अलग-अलग है। तो ये किसके लिए यूज होता है, इनकी वैल्यू क्या है, चलिए इसको हम पढ़ते हैं, समझते हैं। तो ये जो गुरुत्वीय स्थिरांक है उसके लिए हम कैपिटल जी का प्रयोग करते हैं, गुरुत्वीय स्थिरांक के लिए, और गुरुत्वीय त्वरण है उसके लिए हम स्मॉल जी का प्रयोग करते हैं। ओके, तो यहाँ पर ज्ञान का क्वेश्चन है कि क्या गुरुत्वीय स्थिरांक यानी कि कैपिटल जी और गुरुत्वीय त्वरण यानी कि स्मॉल जी का मान सभी स्थानों पर एक स्थान एक जैसा रहता है, स्थिर रहता है? नहीं रहता है। कैसे नहीं रहता है, चलिए देखते हैं कि गुरुत्वीय स्थिरांक जिसको हम कैपिटल डी से डिनोट करेंगे उसका मान पृथ्वी पर सभी स्थानों पर एक जैसा रहता है यानी कि फिक्स रहता है। लेकिन क्योंकि पृथ्वी एक पूर्ण गोला ना होने के कारण गुरुत्वीय जो त्वरण है उसका मान ध्रुवों पर विषुवत रेखा की अपेक्षा अधिक होता है। इसका मतलब इसका मान स्थिर नहीं रहता, अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग रहता है। तो दो चीज़ें तो हमारे समझ में आ गई कि गुरुत्वीय स्थिरांक है उसको हम जी से डिनोट करते हैं और दूसरा गुरुत्वीय त्वरण को हम स्मॉल जी से डिनोट करते हैं। ओके, एक चीज़ ये समझ में आई। दूसरी चीज़ हमें ये समझ में आई कि गुरुत्वीय स्थिरांक का जो मान है वो एक जैसा रहता है, जबकि गुरुत्वीय त्वरण का जो मान है वो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होता है। अब गुरुत्वीय त्वरण को थोड़ा और समझते हैं कि गुरुत्वीय त्वरण का मान है उसकी वैल्यू अगर हमें कैलकुलेट करनी हो तो उसकी वैल्यू को कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो इसके लिए हमें फॉर्मूले को कैलकुलेट अगर करना है, हमें ड्राइव करना है, तो कैसे निकालेंगे कि m क्या होता है, कैपिटल M, वो हम पृथ्वी के द्रव्यमान के लिए यूज़ करते हैं और स्मॉल m हम यूज़ करते हैं वस्तु का जो द्रव्यमान है, ओके, उसके लिए यूज़ करेंगे। और d होती है वस्तु और पृथ्वी के बीच में जो दूरी होती है उसके लिए, और इनसे बनता है हमारा यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जिसको हम पढ़ चुके हैं। F equal capital G Capital M small m upon D square. ये हमारा बन गया गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम या यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बन गया। अब पृथ्वी के पृष्ठ पर या उसके समीप अगर रखी वस्तु है उसके लिए डी पृथ्वी की त्रिज्या आर के बराबर होगी। डी मतलब डिस्टेंस है, वो आर के इक्वल होगी। इसलिए त्वरण के लिए हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं जो पिछली वर्कशीट में यूज किया था, G equal capital G M upon R square. Okay, क्योंकि डी क्या है, आर के बराबर होता है। अब हम इसमें मान रखेंगे। ओके, इसमें अगर हम मान रख देंगे तो यहाँ पर हमें गुरुत्वीय त्वरण प्राप्त हो जाएगा। जैसे गुरुत्वीय स्थिरांक का मान जो है ये वैल्यू रहेगी, गुरु जो पृथ्वी का द्रव्यमान है m के लिए हम ये वैल्यू डिनोट करेंगे और पृथ्वी की त्रिज्या हो गई। जब हम इस फॉर्मूले में इनको रखेंगे तो हमें गुरुत्वीय त्वरण प्राप्त होगा 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, मीटर प्रति वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेकंड। और यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण है वो वास्तव में पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण का मान है। ओके, तो ये दोनों एक ही जैसे हैं, तो ये पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का मान भी हो गया 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये होता है गुरुत्वाकर्षण के त्वरण का सूत्र। ओके, और इसमें हमें वैल्यू जो आपको दी होगी उसको हमें रखना है, कैलकुलेट करना है और हमें गुरुत्वीय त्वरण प्राप्त हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से हमें एक ही सूत्र याद रखना है कि G equal capital G M upon R square, और उसमें हमें सिर्फ वैल्यू रखनी है। दूसरा जो हमारा आज का टॉपिक है कि जो कैपिटल जी यानी कि गुरुत्वीय स्थिरांक और गुरुत्वीय त्वरण यानी कि स्मॉल जी में डिफरेंस क्या होता है। तो यहाँ पर जी का मान दिया गया है कि ये फिक्स होता है, स्थिर होता है, जबकि स्मॉल जी का जो मान होता है हालांकि वो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होता है। ध्रुवों की तरफ जाएंगे तो इसका मान अधिक होता है, जो होता है 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जी जो है वो एक अदिश राशि है, जबकि स्मॉल जी यानी कि गुरुत्वीय त्वरण है वो सदिश राशि होती है। जी का मान पूरे ब्रह्मांड में एक जैसा रहता है, चेंज नहीं होता, जबकि गुरुत्वीय त्वरण का मान है वो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होता है। जैसे ध्रुवों की तरफ जाएंगे अधिक होगा, विषुवत रेखा की तरफ जैसे जैसे आएंगे बढ़ता जाएगा। ओके, तो ये अंतर हो गया। इसके साथ साथ गुरुत्वीय स्थिरांक है उसको हम जी से डिनोट करते हैं, कैपिटल जी लिखते हैं ना इसके लिए, जबकि गुरुत्वीय त्वरण के लिए क्या लिखते हैं हम, स्मॉल जी। यह वस्तुओं के बीच की दूरी पर निर्भर नहीं करता कि वो दूर है या पास है, जबकि इस पर निर्भर करता है, जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी इसका मान कम होता जाएगा। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट जिसमें हमने समझा कि कैपिटल जी और स्मॉल जी है क्या, और उनका मान क्या स्थिर रहता है ये हमने समझा, इन दोनों में अंतर क्या है और गुरुत्वीय त्वरण को ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है। अब हम आसान से प्रश्नोत्तर की बात करेंगे। आज की वर्कशीट में बेहद आसान से चार क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि जी और जो कैपिटल जी और स्मॉल जी है किस इकाई को निरूपित करते हैं और इनका एसआई मात्रक भी हमें लिखना है। तो जी है वो गुरुत्वीय स्थिरांक को निरूपित करते हैं और N M square upon K G square ये जो मान एसआई मात्रक होता है कैपिटल जी का यानी कि गुरुत्वीय स्थिरांक का, और जो स्मॉल जी है वो गुरुत्वीय त्वरण को डिनोट करते हैं, निरूपित करते हैं और इसका एसआई मात्रक होता है M upon S square, metre per second square. उसके बाद सेकंड जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है, सेकंड क्वेश्चन दिया गया है कि जी कैपिटल जी और स्मॉल जी के बीच में अंतर स्पष्ट करना है, यानी कि हमें गुरुत्वीय स्थिरांक और गुरुत्वीय त्वरण में अंतर बताना है। तो जी गुरुत्वीय स्थिरांक है जबकि स्मॉल जी है वो गुरुत्वीय त्वरण है, पहला अंतर तो ये है। दूसरा, जी एक अदिश राशि है जबकि स्मॉल जी यानी गुरुत्वीय त्वरण सदिश राशि है। तीसरा, जी का मान सदा एक समान रहता है जबकि स्मॉल जी यानी कि गुरुत्वीय त्वरण का मान है वो अलग अलग स्थान पर अलग अलग होता है। तो हम तीन डिफरेंस लिख सकते हैं। अगर चौथा लिखना चाहो तो आप यहाँ से इनका एसआई मात्रक लिख सकते हो, इससे हमारा चौथा अंतर हो जाएगा। उसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया है कि पृथ्वी और उसके समीप रखी वस्तुओं के बीच की अगर दूरी बढ़ा देने पर जो गुरुत्वीय त्वरण है उस पर क्या असर पड़ेगा, तो जी का मान घट जाएगा। उसके बाद चौथा जो प्रश्न दिया गया कि पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण जी का मान कितना होता है, तो ये होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो आसान सी वर्कशीट थी, उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी बेहद अच्छी चल रही होगी। ऐसे ही पढ़ते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.